नमस्कार दोस्तों, हमारे online tuition adda चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, अंग्रेजी पढ़ना और लिखना कैसे सीखें का यह अगला क्लास है। इस क्लास में मैं बहुत सारे शब्दों को यहाँ पे देख सकते हैं, बहुत सारे शब्द हैं। इन सभी शब्दों को बिल्कुल आसान भाषा में, आप ही के भाषा में मैं इसको English में लिखना और पढ़ना दोनों सिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों, यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा के ऑल भी क्लिक कर दीजिएगा और एक लाइक भी कर दीजिएगा, ठीक है। तो आइए बिना देरी किए हुए इस क्लास को हम लोग शुरू करते हैं। यहाँ पे ये देख सकते हैं कि औ है, औ, और इसका मात्रा एक आकार और दो ठो एकले होता है। दोस्तों, ये आप देख रहे हैं कि ये औ मैं क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि मैं एक सीरीज चला रहा हूँ जिसमें बिल्कुल स्टार्टिंग से एक एक को अलग अलग करके, एक एक मात्रा को अलग अलग करके मैं सबका सेपरेट क्लास कराया हूँ और उसी का अब एक दो क्लास और बच गया है, औ, उसके बाद अन और उसके बाद एक कठिन शब्द का। बस दो तीन क्लास में आपका ये क्लियर हो जाएगा। आपको कहीं भी मैसेज करना है, कहीं व्हाट्सअप मैसेज कुछ भी करना है या कहीं लिखा है आपको पढ़ना है, तो आप इस तरीके से आसानी से पढ़ना और लिखना दोनों सीख जाएंगे। ये बहुत हेल्पफुल है आपके लिए, इसलिए इस क्लास को लास्ट तक देखिए। जैसे जैसे ये क्लास आगे बढ़ते जाएगा मैं इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें बताते जाऊंगा। यहाँ पे हम लोग पहले समझते हैं कि ये जो औ है इसका English क्या होता है। इसका English जो होता है ए यू होता है, यानी जिस भी अक्षर में औ की मात्रा लगा होगा उस अक्षर का पहले हम लोग English लिखेंगे और वहाँ पे उस अक्षर के English के बाद हम लोग ए यू लगाएंगे, ठीक है, इसलिए मैं बता रहा हूँ। या कहीं अगर लिखा हो English में, जैसे मान लीजिए कि लिखा है, जैसे लिखा है ऐसे K A U S H A L, तो आप इसको कैसे पढ़ेंगे। सबसे बड़ी बात है, सबसे ज़्यादा दिक्कत होती है दोस्तों को कि यदि कहीं पे English में लिखा है तो उसको हम लोग कैसे पढ़ें। तो यही सब चीज़ इस क्लास में मैं बताने वाला हूँ। जैसे जैसे एक एक स्टेप वाइज बताता हूँ वैसे वैसे आप समझते चलिए, देखते चलिए, ऐसे भी आपको पढ़ने आ जाएगा। यहाँ पे ये देखिए फौज लिखा है, छोटे छोटे पहले शब्दों पे हम लोग प्रैक्टिस करते हैं। ये जो फौज लिखा है तो पहले हम लोग फ का लिखेंगे। फ का क्या लिखेंगे, एफ भी लिख सकते हैं और पी एच भी लिख सकते हैं। इसको पिछले क्लास में मैं बहुत अच्छा से बताया हूँ। यहाँ पे हम लोग एफ ही लिखते हैं, फ का, फ का एफ, ठीक है। औ लगा है तो ए यू, फ ज, ज का जे भी लिख सकते हैं और जेड भी लिख सकते हैं। आप जाकर, अ, पीछे एक क्लास में ओ का कराया हूँ, उसमें इसको बहुत अच्छा से मैं बताया हूँ, उसको वहाँ से आप देख सकते हैं। अब एक ही चीज़ को दूसरे तीसरे वीडियो में ज़्यादा समय देना उचित नहीं है, ज़्यादा हम लोग मेन फोकस करेंगे उस वीडियो में जिस, जिसका जो है। जैसे यहाँ पे औ की मात्रा है तो यहाँ पे इस फोकस करेंगे।
अब यहाँ पे कौर लिखा है तो कौर का हम लोग कैसे लिखेंगे, सबसे पहले क का लिखेंगे के, ठीक है, के, औ लगा है तो ए यू कौ, र का हम लोग लिखेंगे आर, कौर, ठीक है। ऐसे ही और भी शब्द है, इसको हम लोग देखते हैं। जैसे यहाँ पे बौद्ध लिखा है, बौद्ध, तो बौद्ध लिखा है तो पहले आप लिखेंगे ब का बी, ठीक है, औ यानी बी ए यू बौ, ध, देखिए ध, यहाँ पे ये जो ध लिखा है, ये ध, ये the the संयुक्त वाला है, ठीक है, the the संयुक्त वाला है, तो बौद्ध ऐसे ही लिखा जाता है, या आधा द और पूरा ध भी आप लिख सकते हैं, जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है ऐसे, देखिए यहाँ पे ये जो ऐसे लिखा है तो डी एच ही लिखेंगे, ज़्यादा कुछ इसमें दिमाग नहीं लगाना है, उच्चारण पर डिपेंड करता है। आप उच्चारण जो करें बौद्ध, तो यहाँ पर डी एच ही लगाएंगे बौद्ध का, ठीक है। मौज, मौज का तो मौ का लिखेंगे हम लोग एम ए यू मौ, ज मौज, ठीक है, मौज। यहाँ पे थोड़ा सा लिखने में हमको दिक्कत होती है क्योंकि ये स्क्रीन पे लिखने में थोड़ा सा फिसलता है, इसलिए आपको ये नहीं देखना है कि सर ओ को ऐसे लिख दिए ऊपर मुंह नहीं सटा, ऐसे नहीं समझना है, आपको मेन फैक्ट समझना है कि कैसे ये होगा, ठीक है। जैसे कौशल, कौशल का कैसे लिखेंगे, क का पहले लिख देंगे के, औ तो ए यू औ कौ, श एस एच ए एल शल, कौशल। अब यहाँ पे बोलेंगे कि सर यहाँ एस एच के बाद ए क्यों लगाए, यहाँ पे ये जो शब्द है, क्योंकि आप बताते हैं कि बीच में ए नहीं भी लगेगा तो काम चलेगा, ऐसा नहीं, वो बड़े-बड़े शब्दों के साथ होता है। कुछ अपवाद में छोटे-छोटे भी शब्द है, जैसे मान लीजिए कि पटना लिखना है तो आप देखे होंगे पटना का इंग्लिश जो है पी ए टी एन ए भी कहीं-कहीं लिखा रहता है और P A T A N A भी आप लिख सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, दोनों तरीके से आप लिख सकते हैं, क्योंकि ये शुरू से लिखा, लिखते हुए आ रहा है, ऐसा ही शुरू से आ रहा है, बन गया है, किसी ने नाम रख दिया है और ऐसे ही लिखते आ रहा है। ये तो अधिकांश नाम जो है दोस्तों अंग्रेज के समय का ही है, बहुत सारा जगह का जो नाम है अंग्रेज के समय का ही है या उससे कुछ पहले का है। इसका बहुत सारे पीछे की कहानियाँ हैं कि पटना का नाम पटना क्यों पड़ा, पाटलिपुत्र क्यों पड़ा, पहले क्या था, कैसे था, तो इस तरीके से बहुत सारी कहानियाँ हैं, वहाँ पे हम लोग नहीं जाएंगे। हम लोग यहाँ पे मेन फैक्ट को समझेंगे कि क्या है। अब यहाँ पे जो लिखा है रोशन, इसका इंग्लिश थोड़ा सा देखते हैं। रोशन, तो रौ का हम लोग लिखेंगे आर ए यू रौ, श का एस एच ए एन शन। और एक और दोस्तों आपसे एक और बात मैं बताना चाहता हूँ कि यदि आपको बारह खड़ी याद है इंग्लिश का, अंग्रेजी का यदि आपको बारह खड़ी याद है ककहारा इंग्लिश में, के से क के ए से का, पूरा फ्लुएंटली कहीं से कोई भी पूछता है, क का बोलिए के ए यू, साई का बोलिए एस ए आई, शाई का बोलिए एस एच ए आई, जैसे ही कहीं से कोई पूछता है, यदि आप बता दे रहे हैं, आपको आ गया है वैसे, तो भी आप आसानी से ये मात्रा का आवश्यकता आपको नहीं पड़ेगा, डायरेक्ट english लिख सकते हैं। जैसे सुपौल, तो आपको पता है कि सु का एस यू होगा, पौ का पी ए यू होगा, पौ, ल का एल, तो इस तरीके से भी आप आसानी से लिख सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पे ये इतना आपसे याद नहीं हो पाता है, बहुत सारे दोस्तों से याद नहीं हो पाता है, इसलिए मैं इस तरीके से बताता हूँ। कहीं कहीं बारह खड़ी का रूल फेल कर जाता है, ठीक ना। तो यहाँ पे जो मैं क्लास मात्रा से कराता हूँ ये हंड्रेड परसेंट करेक्ट है। इस तरीके से यदि आप सीखते हैं तो आपको कभी दिक्कत नहीं होगी कोई भी शब्द को पढ़ने में, कोई भी शब्द को लिखने में। तो ये आपको कन्फर्म रखना है कि मैं इस तरीक़ा से ही इसको प्रैक्टिस करूं। जैसे राठौर का, राठौर का तो रा का आप लिखेंगे आर ए रा, ठौ तो टी एस से तो ठ लिख लिए, औ है तो ए यू ठौ, र राठौर, राठौर। गौनाहा, गौनाहा तो जी ए यू गौ, ना एन ए ना, एच ए हा, गौनाहा, ठीक है, गौनाहा। अब यहाँ पे थोड़ी सी हम लोग एक चीज़ देखेंगे कि जो हम शुरुआत में आपको लिख कर बताए हैं कि ये जो कौशल लिखा है, कौशल के ए यू एस एच, इसको हम लोग हिंदी में कैसे पढ़ें, या इस तरह के जो भी शब्द लिखे रहते हैं उन सभी शब्दों को हम लोग english में कैसे पढ़ें, इसका थोड़ा सा मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा आपको कि आपको क्या करना है कि पहले इसका जो लेटर है जैसे के है, के के बाद क्या लगा है, कौन से भवेल लगा है, क्योंकि कोई भी भवेल ही लगेगा तभी जाकर एक, एक अक्षर का निर्माण होगा, तो भवेल ही लगेगा। तो देखिए के के बाद ए यू लगा है, ठीक है, के ए यू, इसका मतलब है कि ये कौ का हो गया, कौ का, ठीक है, और एस एच यानी तालव्य श होगा, ए लगा है, और ल का एल, कौशल। तो इस तरीके से आप ऐसे ऐसे शब्दों को आसानी से पढ़ पाएंगे, या लिखना हो हिंदी में तो आप लिख पाएंगे। मैं प्रयास करूंगा कि ये सीरीज ख़त्म हो जा रहा है तो एक बार आपको कोई भी english लिखा है उस english का हिंदी में कैसे ट्रांसलेट करेंगे उसको मैं आपको बताने वाला हूँ। इसलिए मैं दोस्तों बोलता हूँ कि आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। सब्सक्राइब करके रखेंगे ना आप तो आपके पास समय समय से वीडियो पहुँचेगा, क्योंकि मैं रेगुलर क्लास कराता हूँ, एक भी दिन एब्सेंट नहीं करता हूँ, मैं रेगुलर क्लास कराता हूँ। मैं वादा किया हूँ कि मैं हमेशा रेगुलर क्लास आपको देते रहूँगा। अरे कभी-कभी होगा कि मान लीजिए किसी कारणवश यदि आपको क्लास नहीं मिले तो उसके लिए सॉरी, मैं एडवांस में सॉरी आपसे बोल दे रहा हूँ, लेकिन मेरा पूरा हंड्रेड परसेंट अपने तरफ से पूरा एफर्ट है, विश्वास है, अपने तरफ से मेरा पूरा मेहनत मैं करूँगा कि आपको रोज़ रोज़ क्लास मिले।
ठीक है। अब कोई भी स्वास्थ्य के बारे में नहीं जानता है कि कब किसका क्या हो जाएगा, वो अलग चीज़ है, लेकिन जब तक मैं स्वस्थ रहूँगा, ठीक रहूँगा, आपकी कृपा से, आपके आशीर्वाद से मैं आपको रेगुलर क्लास देते रहूँगा। जौनपुर, तो जौ का आपको लिखना है जे ए यू जौ न एन जौनपुर पी यू आर। अब आप यहाँ पे बोलेंगे कि एन के बाद ए क्यों नहीं लगाए, तो वही वाला नियम आपको लगाना है कि इसको तोड़ लेना है। जौनपुर, जॉन का पहले लिख लेना है, उसके बाद पुर का लिख लेना है, लेकिन अलग अलग आपको नहीं लिखना है। ऐसा नहीं लिखना है कि जे ए यू एन और थोड़ा सा हटा के ऐसे पी यू आर, ऐसे नहीं लिखना है दोस्तों। ये एक ही शब्द है जौनपुर, ठीक है। आपको लिखने का ये तरीका मैं सिखा रहा हूँ कि आप खुद से उसको तोड़ लीजिए, उस तरह से लिखेंगे तो आपका ये कन्फ्यूजन दूर हो जाएगा कि यहाँ पे एक क्यों नहीं लगेगा, यहाँ पे एक क्यों लगेगा। क्योंकि सबसे ज़्यादा दिक्कत दोस्तों को यहीं पे होती है कि सर बीच में कहाँ पे ए लगाएं, कहाँ पे नहीं लगाएं, क्योंकि मुझे हमेशा कमेंट करते हैं, मैं उनको समझाता भी हूँ, तो बहुत सारे दोस्त समझ गए हैं, अब कोई दिक्कत उनको नहीं है। फिर भी मैं वीडियो में भी इसका मैं जिक्र करता हूँ। अब जैसे जौ कटिया लिखना है, जौ कटिया, तो यहाँ पे क्या करना है, जौ टिया ऐसे तोड़ लीजिए ना, तो जौ का आप क्या लिखेंगे, जे ए यू क का के जौ क टी टी आई वाई ए, ऐसे भी आप लिख सकते हैं जौ कटिया। लेकिन एक चीज़ यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ, जो आप जौ कटिया बोल रहे हैं, जौ क क, ठीक है ना, जौ कटिया, तो ये जौ कटिया जौ टिया नहीं टूट रहा है ठीक से, इसका कोई अर्थ नहीं निकल रहा है। थोड़ा सा आप अपने से अंदर से सोच कर देखिए, तो यदि आप इसका लिखते हैं J A U K A T I Y A, क्योंकि कटिया टूट रहा है, कटिया कटिया, जौ अलग है और कटिया अलग है, तो इस तरीके से टूट रहा है। तो वही चीज़ आपको तोड़ने का ये होना चाहिए कि कैसे वो टूटेगा। मैं पहले जैसे बताया हूँ वैसे ही इसको भी बताया हूँ कि कैसे होगा, ठीक है ना, इसका भी ऐसा ही होगा, लेकिन सही जो है सही ये होगा। ये भी चीज़ आप समझिए, सही ये होगा, क्योंकि आप उच्चारण करके भी देख लीजिए और आप उसको तोड़ कर भी देख लीजिए कैसे छूट रहा है। जौ कटिया, तो जौ का तो आप खुद लिख दिए जे ए यू, कटिया का तो लिखेंगे आप के ए टी आई वाई ए, जौ कटिया। अगर यहीं पे ये था जौनपुर, तो जौ और नपुर नहीं होगा। एक चीज़ समझिए, जौ और नपुर ये कोई शब्द नहीं बन रहा है, जौ और नपुर, जौनपुर ऐसे टूट रहा है, ठीक है। तो शब्दों को तोड़ने का तरीका आपको समझ में आना चाहिए, कुछ भी हड़बड़ा के हड़बड़ करके नहीं करना है, दिमाग का दही नहीं करना है, समझना है इस बात को। अब देखिए चौरसिया, चौरसिया जो है चौ और रसिया ऐसे टूट रहा है, चौरसिया, चौर रसिया ऐसे नहीं, चौ रसिया, चौ मतलब चार होता है, रसिया, ठीक है, चौरसिया। तो इसका भी ऐसा ही हम लोग लिखेंगे, कैसे लिखेंगे ये देखिए, चौ का लिखेंगे सी एच ए यू चौ, रसिया R A S I Y A, बहुत माइनर माइनर चीज़ है, इसको आपको सीखना पड़ेगा, केवल बारह खड़ी रट लेने से नहीं होगा, ठीक है, इसको सीखना पड़ेगा आपको। गौतमपुर, सॉरी गौतम नगर, तो गौतम देखिए गौतम और नगर, यहाँ पे आप समझिए गौतम भी एक शब्द टूट रहा है और नगर भी एक शब्द टूट रहा है। तो आपको पहले लिखना है गौतम का जी ए यू गौ T A M Gautam Nagar N A G A R, यहाँ पे एम के बाद ए नहीं लगेगा, ठीक है। गौतम नगर ऐसे नहीं टूट रहा है, गौतम नगर। दौलताबाद, तो देखिए दौलताबाद, दौलताबाद, तो दौ का अब लिखेंगे डी ए यू दौ एल ए टी ए दौलता बा द. अब होता क्या है कि मैं कर्सिव लिखता हूँ हमेशा, अब यहाँ पर भी कभी-कभी लिखा जाता है तो ऐसे। तो दोस्तों आज के क्लास कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो अभी भी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दीजिएगा और एक लाइक भी करते जाइएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आज की क्लास यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं अगले क्लास में। जय हिंद।